दो आएसा अपराधी हुआ गिरक्तार जिसे हत्यार का कारोबाग और वीडियो कैमरा के साथ मोटर साइकिल छीनने का था जुनून सबार मेदनी चोगी थाना पुलिस को मिली बड़ी सा फलता इसी दो अपराधी को गिरक्तार करने में नमसकार में विनेकोमार आप देख रहे हैं स्वजर समाचार मेदनी चोगी थाना पुलिस को गुब्द सुचना मिली कि दो अपराधी मोटर साइकिल पे सलार होकर के मुंगेर की ओर से लखी साइक की ओर जा रहा है जब दोनों मोटरफाइकिल सवार अपराधियों को मेदनीचों की थाना पुलिस के द्वारा रोका गया और जाज किया गया तो दोनों के पास से 50 जिन्दा कार्टूफ 21,000 रुपईया और चोड़ी का मोबाइल बरामद हुआ और जब सक्ती से उससे पूछ ताच की गई तो छीने हुए मोटरफाइकिल के संबंध में और चोड़ी किये हुए वीडियो केमरा के संबंध में भी बताया और चिन्नित अस्थानों से छीना हुआ दो मोटरफाइकिल और वीडियो केमरा भी हुआ बरामद दोनों गिरपदार अपराधी में से एक अपराधी अमरजीत कुमार उर्फ बजरंगी फुर्जगढ़ा थाना के नंदपूर गाउ का रहने वाला है और दूफरा बेबु फरैजीला के सामहो द्यारा के राउसन कुमार है जिसे जराइन की दुनिया में अपनी धमक बनाने के लिए दहसत फैलाने के लिए हथियार का कारोबार और वीडियो कैमरा छीनने का जुरूल सवार था और आपको बताते चले हैं या पहले दोनों अपराधी इसी भी वीडियो ग्राफी करने वाले को अग्रिम राफी दे करके करता था वीडियो ग्राफी के नाम पे बुक और जब हुआ कैमरा मेन अपना कैमरा ले करके आता था वीडियो ग्राफिक करने तो हत्यार के बल पर यह दोनों आपरादी कहीं सुनफान जगह नदी कानी किनारे ले जा करके कैमरा मोटर साइकी लवरूस का कैस लेता था लूट मेदनी चौकि थाना पुलिस को इसी दोनों आपरादी को गिरतार करने में मिली सा पलता आप सुनें कि लक्किसरय के एस्पी रऊसन कुमार क्या कुछ कह रहा हैं प्रेस कोन्फरेंस में इस दोनों आपरादी के समंद में जिस आपराधी को हत्यार का कारवार के साथ साथ वीडियो केमरा और मोवाइल छिनने का था जुनूर सवार और जराइन की दुनिया में होना था जिसमें वीडियोग्राफर को वीडियो सूट करने के नाम पर फोन करके बुलाया गया और हंथियार के दम पर उसका कैमरा और पैसा लूट लिया गया एक घटना इसमें 27 जुलाई को ही थी और दूसरी घटना परति हुए 17 अगस्त को ही थी इस घटना के बाद से उस इलाके क कल सूचना मिली मेंदीचो के थाना देक्षको कि इसमें से दो जो लोग हैं वो मोट साइकल से मुंगेड की तरफ से आ रहा है उसके बाद टीम बना कर उनके द्वारा छापा मारी की गई उसमें रास्ते में संदेक क्याधर पर रोकने पर दो लोग भागे इसमें अमनजीत कुमार और सिवंकुमार जो एक मुट साइकल पर थे उनको पकड़ा गया पकरने पर उनके पास से लूट का रुपया और पचास राउंड गोली बढ़ा मद हुआ विस्तरित पूसात करने पर उनके साथ उनके गाउं का चिक्कू था जो नंदपूर का रहने वाला है पुरुत में उसका अपराधी के इतिहास रहा है यह लोग साजिस के तहत फोन करके वीडियोग्राफर फोटोग्राफर को बुलाते थे और हुसैना और अगर अगिल के जो दियाराईला का है उधर ले जाके उसका कैमरा और पैसा चींग लेते थे इन दोनों की गिरफतारी के बाद इनके निसान देगी पर नंदपूर गाउं से वो लूटा हुआ कैमरा भी बरामत किया गया और लूट का पैसा उसके अलावा भी इनके पास जो पैसे थे वो और जो गोली ये लोग लेके आ रहा थे मुंगेर से खरीद को भी बरामाद किया गया गया रूपया एक इस जार एक इस जार रूपय बरामाद किया ये तो नंदपूर का है और दूसरा सामो का है सिवन कुमार दो घटना पर्तिवेदित हुए एक जुलाई में 27 जुलाई क प्रतिव और 17 जुलाई इस जार थे जुलाई समय झाए कि मारमाद किय already? पूर में आपरादी की तियासरा है, दहसत फैलाने के लिए लोग बुली चलाना कहीं भी किसी से गुंडा-गर्दी करना, रंगदारी मांगना, किसी पर बुली चला देना, इनके लिए हमेशा का आधतर है, पूर में भी लोग जेल जा चुके हैं, और चिकु और इनका हाल प पूरा सत्यापन होने ही पाया है, होने के बाद इसमें आगे, महिला के भी बात आ रही है, कि पंडला भी इसके गहिं में शामिर ने, अब ही इस तरह का कोई ड्रेक्ट इविडेंस किसी के खिलाफ नहीं आए, ऐसा पुछाएगा तो बताएगा, जैसर गोलियां का हसे रहा था, मुंगिर में एक जगह चिनित किया गया, जहां से लेकर आ रहा है, तो इसमें लोग का नजर है, जैसर आदमी का पाचानू, उसको ग्रिफ्तार करने के बाद आगे, उसको पता चाहिए